आज मैगी से बनाते हैं बढ़िया सा नाश्ता। जैसे कभी खाया ना हो, जैसे कभी देखा ना हो, वाली। स्टार्ट द वीडियो चलो वीडियो शुरू करते हैं गाइस।
तो आज हम बनाते हैं मैगी से बिल्कुल लल्लन टाप नाश्ता, जिसको बनाने के लिए दस रुपये वाली हमको मैगी लेनी होगी। आप अपनी फैमिली के हिसाब से बनाएँ। मैगी ली है, मैंने उसको निकाल लिया है। अब उसमें थोड़ा सा गर्म पानी डालेंगे। पानी इतना गर्म डालना है कि उसकी सब लेयर अलग अलग हो जाए। स्पून की सहायता से दस से पंद्रह मिनट तक हम भिगो इस प्रकार से हम थोड़ी देर के लिए भिगो के रख देंगे मैगी को, जिससे सभी इसकी लरियाँ अलग हो जाएँ। अब हम पत्ता गोभी लेंगे। पत्ता गोभी को मैंने कद्दूकस करके रख लिया है पहले से ही। महीन वाले से करें, मोटे वाले से नहीं करें। अब इसमें हम देगी मिर्च डालेंगे, मैगी मसाला डालेंगे, थोड़ा सा नमक डाल देंगे। तीनों चीज़ डाल के इसको थोड़ा सा मिला के रख देंगे, जिससे कि ये हमारा पानी छोड़ दे और जो भी पानी छोड़ेगा उसको अलग निकाल के रख देंगे हम। इस प्रकार से हमारा अब हमने जो मैगी भिगोई थी दस मिनट के लिए, अब हम उसको डाल देंगे, उसको भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे इसमें। ये रेसिपी बहुत अच्छी बन के तैयार होगी, आप एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। इस प्रकार से हम मिला लेंगे और फटाफट से इसको थोड़ी देर के लिए रख देंगे। उसके बाद हम एक दूसरा बाउल लेंगे। बाउल में तब तक के लिए मैंने प्याज काट लिया है महीन महीन, और उसमें थोड़ी सी शिमला मिर्च डाल देंगे, बारीक कटी हुई डालना है। स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे। अगर मन हो तो मैगी मसाला डाल दें, नहीं तो कोई बात नहीं। इस प्रकार से हम प्याज को भी काट लेंगे। प्याज को महीन महीन काटना है। अब मैंने जो डो तैयार करके रखा था उसका नींबू के आकार का हमको छोटी छोटी बॉल बनानी है। उससे पहले हम थोड़ा सा कॉर्नफ्लोर तीन चम्मच डालेंगे। हमने पैकेट से डाला, आपको तीन चम्मच छोटे वाले चम्मच से डालना है। और उसको इस तरह से मिलाएंगे कि हमारी परफेक्ट गोली बन के तैयार हो। एक बार ऑयल में डाल के गर्म ऑयल में देख लें कि अच्छे से गोली बन रही है कि नहीं, फैल तो नहीं रही है कि पूरा मैगी अलग तेल में फैल जाए। इस प्रकार से हमें बनाना है कि ना जब बहुत ज़्यादा टाइट रहे गोली, ना बहुत ज़्यादा लूज रहे। हमको बिल्कुल परफेक्ट रेशियो में बनाना है। हमने तीन चम्मच डाला है, तीन चम्मच डालिएगा।
नींबू के आकार का बना लेंगे। इस प्रकार से हम दबा दबा के तीन चार गोली बना लेंगे छोटी छोटी। अब मैंने इसको ऑयल में डाल के तल लिया। देखो हमारी फूटी नहीं है, परफेक्ट बना है। अगर आपका थोड़ा भी अलग होगा तो फूट जाएगा। अब हम लहसुन डालेंगे घी में, दो चम्मच घी डालेंगे, उसमें लहसुन डाल देंगे। जैसे ही हमारा लहसुन लाल होने लगेगा, हमने जो सब्जियाँ काट के रखी थी हम उसको डाल देंगे और थोड़ी सी हमने हरी मिर्च भी दो भागों में काट के हमको डालना है इसमें। उसके बाद हम सब्जियों को डालेंगे। हरी मिर्च हम बाद में भी यूज कर सकते हैं, रेड चिली फ्लेक्स, लेकिन मैंने हरी डाली है इसलिए लाल वाली कम डालेंगे। अब मैंने सभी सब्जियों को डाल दिया। अब डाल के हमको उतना ही चलाना है इसको जितने में इसका क्रंचीनेस जाए ना। जैसे हम चाउमीन में इसको पकाते हैं उसी प्रकार से सब्जियों को इस प्रकार से हम चला लेंगे। जैसे हमारी सब्जियां पक जाएंगी थोड़ा सा, वैसे ही अब हम इसमें टमाटो केचप डाल देंगे, रेड चिली सॉस डालेंगे, नमक डालेंगे, सिरका डालेंगे, अजीनोमोटो डालेंगे, सोया सॉस डालेंगे। सब डाल के हमको इसको चला लेना है। देखिए हमने सभी को डाल दिया है, टमाटो केचप को और सिरका डाल दिया है, सोया सॉस डाल दिया है, थोड़ा सा स्वाद अनुसार नमक भी डालेंगे, एक गिलास पानी डालेंगे। पानी डाल के हम चला लेंगे। अब थोड़ा सा सॉस कम है इसलिए हम थोड़ा सा हल्का सा नमक भी डालेंगे। सोया सॉस कम था इसलिए मैंने सोया सॉस और डाल दिया है। अगर आपको डार्क पसंद हो तो डार्क डालें, नहीं तो लाइट भी डाल सकते हैं। थोड़ा सा हमने दो चम्मच डाला है, आप एक चम्मच बन डाल दें। अब इसमें जो बॉल बनने बनाई थी वो डाल के 10 से 12 मिनट तक स्लो फ्लेम पे हम हमको इसको पूरा पकाना नहीं है, बस मिल जाए अच्छे से स्लो फ्लेम पे इस प्रकार से हम चला लें, जिससे सभी पकौड़ी में सब अच्छे से लग जाए, मिक्स हो जाए। अब थोड़ा सा मैंने चिली सॉस डाल दिया है, रेड कलर का है। और इसमें लास्ट में हम एक चीज़ और डालेंगे जिससे इस सब्ज़ी का टेस्ट बहुत अच्छा हो जाएगा। आप इसमें थोड़ा सा मैगी मसाला डाल दें।
मैंने मैगी मसाला जब इसकी पकौड़ी बनाई थी गोल वाली, तब मैंने डाला था आधा, और आधा आप बाद में लास्ट में डालें। और स्वाद अनुसार नमक पड़ चुका है, नमक पकौड़ी में भी है, और बाद में ज़रा सी बिल्कुल डालें, नहीं तो ज़्यादा हो जाएगा। इस प्रकार से ये सब्ज़ी बना के तैयार करें। एक बार ज़रूर ट्राई करें, बहुत ही टेस्टी लगेगी। वीडियो अगर अच्छा लगा हो, लास्ट में मैंने देखिए डाल दिया है, रेड चिली फ्लेक्स भी डाल दिया है, थोड़ा सा मैगी मसाला भी। इस प्रकार से हमारी बहुत ही अच्छी परफेक्ट सब्ज़ी बन के तैयार है। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक से सब्सक्राइब करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you very very much.